india से अगर कोई इंटरनेशनल dropshipping करना चाहता है, USA, UK, Australia, Canada, ऐसे कंट्रीज में अगर आप dropshipping करना चाहते हो तो जो सबसे मेन हर्डल है ना वो है पेमेंट गेटवे अरेंज करना। क्योंकि india में अगर कोई dropshipping करना चाहता है इंडियन कस्टमर को, तो क्या है, हम लोग सीओडी मॉडल में चले जाएंगे और सीओडी मॉडल में पेमेंट गेटवे नहीं चाहिए होता है। लेकिन इंटरनेशनल में तो होता है सारे प्रीपेड ऑर्डर्स कि पैसे लोग पहले पे करते हैं कस्टमर्स, then हम लोग प्रोडक्ट शिप करते हैं। तो इस कारण से उसमें पेमेंट गेटवे सबसे मेजर चीज़ है। और ये जो पेमेंट गेटवे है ना, ये मिलना भी बहुत मुश्किल है। और यूट्यूब में किसी ने सही से इसके ऊपर डिटेल वीडियो नहीं बनाया स्पेसिफिकली फॉर इंडियन ऑडियंस, क्योंकि मैक्सिमम जो लोग india से इंटरनेशनल dropshipping करते हैं वो लोग में भी यूट्यूब में वीडियो बनाते नहीं है। और जो लोग वीडियो बनाते हैं india में drop shipping रिलेटेड, मैक्सिमम लोग लेटेस्ट जो अपडेट्स वगैरह है इंटरनेशनल पेमेंट गेटवे को लेके वो सब उनको पता नहीं है, जिस कारण से सही वीडियो मैंने नहीं देखा, जिस कारण से बना रहा हूँ। और मुझे सबसे ज़्यादा मेजर क्वेरीज इसी टॉपिक के ऊपर आते हैं हमारा जो Discord ग्रुप है ना उसमें। तो सबसे पहले अगर हम लोग इंटरनेशनल dropshipping करना चाहते हैं तो हमारे पास 3 डिफरेंट वेज है करने का। एक होता है एज ए इंडिविजुअल स्टार्ट करना, और दो कैटेगरी होते हैं जिसमें हमें बिजनेस सेटअप करना पड़ता है। तो बिजनेस सेटअप में दो तरीका होता है, एक होता है india में बिजनेस सेटअप और एक होता है इंटरनेशनल किसी कंट्री में बिजनेस सेटअप। तो ये जो तीन चीज़ है ना, इन तीन चीज़ों में हम लोग फोकस करेंगे। तो सबसे पहला जो है वो है इंडिविजुअल। तो अगर एज ए इंडिविजुअल कोई स्टार्ट करना चाहता है इंटरनेशनल dropshipping, तो उसके पास एक ही ऑप्शन है जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है, वो है पेपाल। तो as a Indian PAN card holder आप पेपाल में रजिस्टर कर सकते हो। पेपाल से क्या होगा, आपको उनका अकाउंट मिल जाएगा, उसको आप किसी भी e commerce website, for example Shopify, WooCommerce, जिसमें भी आप अपना जो स्टोर है ना उसको होस्ट करोगे उसमें अटैच कर पाओगे। लेकिन पेपाल में प्रॉब्लम क्या है, अगर आपका पेपाल अकाउंट न्यू है तो अगर कोई भी ऑर्डर करेगा उसमें तो आपका जो पैसा है वो चला जाएगा होल्ड में, और होल्ड में जाने के बाद पेपाल बहुत ज़्यादा नौटंकी करता है। मेरे चैनल पे एक डेडिकेटेड वीडियो भी है पेपाल के ऊपर, क्योंकि पेपाल में ना कस्टमर लोग डिस्प्यूट बहुत ज़्यादा रेज करते थे। डिस्प्यूट इन the sense कि जैसे मान लो एक हफ्ता हो गया सामान नहीं गया उसके पास, तो वो डिस्प्यूट रेज कर देगा कि सामान नहीं पहुंचा, तो पेपाल क्या करेगा, पेमेंट को होल्ड कर देगा और आपका जो अकाउंट है ना उसमें एक रेड फ्लैग लग जाएगा। तो पेपाल यूज़ करना ईजी नहीं है अगर कोई बिगिनर है और नया नया drop shipping स्टार्ट करना चाहता है। अगर आपका पेपाल अकाउंट ओल्ड है जिसमें आप बहुत सारे ट्रांजैक्शन किए हुए हो तब जाके यूज़ कर सकते हो, लेकिन तब भी बहुत ज़्यादा मेंटेन करके चलना पड़ता है। और थोड़ा सा भी अगर आपने गलत कर दिया, थोड़ा सा स्केची सा प्रोडक्ट आपने सेल कर दिया और कस्टमर का डिस्प्यूट रेज इंक्रीज हो गया तो प्रॉब्लम में फंस जाओगे आप। तो फ्री ऑप्शन में तो पेपाल सबसे बेस्ट है, लेकिन पेपाल के ये जो ड्रॉबैक है ना, ये मैंने आपको बता दिया कि क्या है, इसलिए पेपाल यूज़ करना सही ऑप्शन नहीं है स्टार्टिंग में। तो हम लोग पेपाल को अवॉइड ही करेंगे। और पेपाल का जो ऑर्डर का जो प्रोसेस है ना वो भी बहुत ही अजीब सा है। कस्टमर को वो लोग अपना स्टोर से डाइवर्ट कर देते पेपाल के इंटरफेस में, और बहुत सारे लोग मुझे लगता है कि उन लोग इतना ज़्यादा फेमिलियर नहीं है इस प्रोसेस से, जिस कारण से ऑर्डर का जो रेट है ना वो भी मतलब कन्वर्जन रेट जो है वो बहुत ज़्यादा डिक्लाइन हो जाता है अगर हम पेपाल के थ्रू ऑर्डर्स लेते हैं। तो मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस है उससे मैं बता रहा हूँ। तो ये हो गया पहला ऑप्शन एज ए इंडिविजुअल। तो एक इंपॉर्टेंट चीज़ बता देता हूँ आपको, वीडियो के आखिरी में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि एज ए इंडिविजुअल आपको फ्री में और एक तरीका है जिससे आप drop shipping स्टार्ट कर सकते हो, और एक वे है, वो क्या है वो मैं बताऊंगा। वो एक मतलब थोड़ा सा आप कह सकते हो कि एक बोनस टिप है मेरे तरफ से जो मैं आखिरी में शेयर करने वाला हूँ। तो अभी हम लोग चलते हैं नेक्स्ट दो पार्ट है ना उसमें, जिसमें हम लोग बिजनेस सेटअप करना पड़ता है। तो सबसे पहला ऑप्शन आता है india में बिजनेस सेटअप करना। तो मान लो india में बिजनेस सेटअप करोगे आप, तो आपको क्या है gst लेना पड़ेगा। तो gst लिया आपने, india में बिजनेस सेटअप किया, then आपको क्या करना पड़ता है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड लेना पड़ता है जो कि इजीली मिल जाता है। लेकिन gst लेना थोड़ा सा दिक्कत की बात है, क्योंकि gst एक बार ले लोगे तो हर महीने महीने आपको gst फाइलिंग भी करना पड़ेगा, एवरी मंथ आपको फाइलिंग करना पड़ता है। तो gst वगैरह लेने के बाद इंडियन बिजनेस सेटअप करने के बाद आपके पास दो ऑप्शन रहते हैं। दो मतलब जो कि ज़्यादा हाईलाइट में आया मेरे सामने, वो ऑप्शन है रेजर पे और Stripe. तो रेजर पे और Stripe, इन दोनों में आप लोग अकाउंट Create कर सकते हो और इनके अकाउंट में आप लोग इंटरनेशनल पेमेंट कैप्चर कर सकते हो। लेकिन इसमें प्रॉब्लम है। इसमें प्रॉब्लम क्या है, रेजर पे जो है ना उसका इंटरफेस उतना फेमिलियर नहीं है। उसमें पहले तो मोबाइल नंबर देना पड़ता है, उसके बाद अलग सा उनका पोर्टल ओपन हो जाता है सेम पेपाल जैसा। तो सीमलेस प्रोसेस नहीं है, जिस कारण से कन्वर्जन रेट ड्रॉप होता है और बहुत सारा मतलब पेमेंट डिक्लाइन का भी उतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन हाँ पेमेंट डिक्लाइंस वगैरह होते हैं, क्योंकि गेटवे तो इंडियन ही है, राइट। तो इसलिए दूसरा जो ऑप्शन है वो बेटर रहता है, Stripe, इंडियन Stripe. लेकिन इंडियन Stripe में प्रॉब्लम क्या है, इंटरफेस वगैरह बहुत सही है उनका, बिल्कुल जो आपका शॉपिफाई में मान लो वेबसाइट है, शॉपिफाई का जो डैशबोर्ड है उसी में आ जाता है। एक्चुअली शॉपिफाई का जो चेकआउट पेज है उसी में कार्ड डालने का ऑप्शन आ जाता है और इजीली चेकआउट कर सकता है कस्टमर। लेकिन Stripe में बहुत ज़्यादा इशू है पेमेंट डिक्लाइन लेके, और हमारे ग्रुप में भी कुछ लोगों ने शेयर किया है अपना जो रेस्पॉन्स है वो। मैंने खुद भी Stripe यूज़ किया था पहले। एक्चुअली पहले Stripe में कंपनी रजिस्टर करने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी, बस आपके पास आईसी कोड होना चाहिए था, बस आईसी कोड आपको इजीली मिल जाता था 500 रुपीज़ में ऑनलाइन। तो उस समय मैंने यूज़ किया था और मैंने देखा था 40% के अराउंड मेरा जो पेमेंट है ना वो डिक्लाइन हो जाते थे इंडियन Stripe में। तो इंडियन ऑप्शन एक्चुअली बेटर है ही नहीं। हाँ ट्राई कर सकता है, अगर कोई ट्राई करना चाहते हो तो PayPal Stripe use कर सकता है। मे बी अभी इन लोगों ने सुधार कर लिया होगा इसमें, जो डिक्लाइन वगैरह होता था। लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या है, अगर आप drop shipping ही करना चाहते हो चाइना से या फिर किसी भी एशियन कंट्रीज से आप सेल करना चाहते हो प्रोडक्ट यूएसए यूके कंट्रीज में, तो india में बिजनेस सेटअप करने का कोई फ़ायदा है नहीं। क्यों फ़ायदा नहीं है वो बता रहा हूँ मैं। सबसे पहले इंडियन बिजनेस सेटअप करोगे तो आप जब एड रन करोगे वो क्या करोगे, आईएनआर में रन। आईएनआर में जब एड रन करोगे आप, फेसबुक हो गया, गूगल हो गया, किसी में भी, तो आपको gst चार्ज होगा 18%। तो एज ए बिजनेस ओनर आप क्या सोचोगे, इस gst को मैं क्लेम कर लूंगा। लेकिन आप जो drop shipping कर रहे हो वो कर रहे हो चाइना से यूएसए, तो वो gst आप क्लेम कहाँ पे करोगे? क्योंकि वो जो कॉस्ट ऑफ गुड है वो आप india से तो नहीं सोर्स कर रहे हो। तो इसलिए 18% gst जो आप एडवर्टाइजमेंट में स्पेंड कर रहे हो वो बिल्कुल वेस्ट हो जाता है। तो इंडियन बिजनेस सेटअप करके इंटरनेशनल drop shipping करना बिल्कुल नो है, नहीं करना है। बहुत लोगों ने ये चीज़ कर लिया, उसके बाद मुझे मैसेज किया Instagram पे, हमारे discord में कि मैंने बिजनेस वगैरह सेटअप कर लिया, gst वगैरह ले लिया, अब आप बताओ कि कैसे हम लोग स्टार्ट करें इंटरनेशनल drop shipping. ऐसा करना ही नहीं है। तो समझ पाए होंगे आप कि क्या बोलना चाहता हूँ, ऐसा करना नहीं है हमें। तो अभी हमारे पास थर्ड ऑप्शन ही बचता है, जो कि है इंटरनेशनल बिजनेस सेटअप करके हमारा जो drop shipping business है ना उसको रन करना। तो उसमें बहुत सारे डाउट्स है, बहुत सारे क्वेश्चन है, पैसा कितना लगता है, किस कंट्री में हम लोग करें और कौन सा पेमेंट गेटवे लेंगे और उसमें ड्रॉबैक्स क्या है, वो सारा सब कुछ बताने वाला हूँ। और बहुत सारे मिथ्स है वो भी मैं सॉल्व करने वाला हूँ इस वीडियो में। तो अभी हमें सेटअप करना है इंटरनेशनल कंपनी। तो मैंने क्या देखा था जब मैंने अपना स्टार्ट किया था इंटरनेशनल बिजनेस, तो मैंने देखा सबसे चीपेस्ट कौन सा है। यूके मुझे मिला सबसे चीपेस्ट कंट्री, जिसमें अराउंड $30-50 में कंपनी रजिस्टर हो जाता था। मैंने उसमें रजिस्टर किया, उसमें अकाउंट बनाया, बैंक अकाउंट, then मैंने Stripe Create किया। और बाद में क्या हुआ, मेरा Stripe में अराउंड $3000 थे, मेरा Stripe हो गया बैन और सारे जितने पैसे हैं ना वो Stripe ने कभी मुझे लौटाया नहीं। तो ऐसा मेरे साथ नहीं, बहुत लोगों के साथ जो लोग यूके में कंपनी रजिस्टर करते हैं उनके साथ हुआ है। और अभी तो क्या प्रॉब्लम आ चुका है, यूके में अगर कंपनी रजिस्टर करोगे आप तो बैंक अकाउंट के लिए आपको जाना पड़ता है वाइज में, और वाइज में वो लोग न्यू जो अकाउंट है ना वो ओपन कर नहीं रहे। उसमें विश लिस्ट का एक ऑप्शन डाल दिया कि विश लिस्ट में आप डिटेल्स डालो, हम लोग आपको कॉन्टैक्ट करेंगे आप जब भी हम लोग दोबारा लॉन्च करेंगे ये अकाउंट ओपनिंग। तो ये एक प्रॉब्लम हो चुका है। और दूसरा चीज़, यूके में करना मुश्किल क्यों है, यूके में ना कंपनी रजिस्टर करना बहुत ईजी है, इसलिए मुझे लगता है स्कैम्स वगैरह बहुत ज़्यादा होता है, जिस कारण से जो Stripe है ना बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट है यूएसए अकाउंट्स के लिए, सॉरी यूके अकाउंट्स के लिए, क्योंकि ईजिली बन जाता है उसमें Stripe वगैरह, तो लोग बहुत ज़्यादा स्कैम वगैरह करते हैं। तो मेरे साथ तो ये लॉस हुआ, जिस कारण से मैं शिफ्ट हो गया यूएसए में। बाकी कंट्रीज है, बहुत सारे लोग बोलते हैं यूएई, सिंगापुर, एक्चुअली उन कंट्रीज का मुझे आइडिया नहीं है उस कंट्री में कैसे वर्क होता है, लेकिन मेरे लिए तो यूएसए बहुत ज़्यादा अच्छा मेरे लिए अच्छा लगा, क्योंकि उसमें देखिए एक तो टैक्स बेनिफिट है और एक होता है कि उतना भी ज़्यादा मेंटेनेंस फी नहीं है एक कंपनी को मैनेज करने का। वो क्या है वो मैं बताता हूँ आपको थोड़ी देर में। तो सबसे पहले बता देता हूँ टैक्स बेनिफिट क्या है। अगर आप यूएसए में कंपनी रजिस्टर करते हो तो यूएसए में क्या है, दो टाइप के टैक्स होते हैं। एक होता है सेल्स टैक्स और एक होता है आपका जो पर्सनल टैक्स है वो। तो पर्सनल टैक्स जो है ना वो आपको देना नहीं होता यूएसए को, वो टैक्स आपको देना होता है क्योंकि आप india से बैठ के सब कुछ कर रहे हो ना, तो इंडियन गवर्नमेंट को दोगे जो आप इनकम टैक्स फाइल करते हो। अगर वो स्लैब में आया तो इंडियन गवर्नमेंट को आप टैक्स फाइल करोगे, उनको टैक्स पे करोगे। तो ये तो पहला टैक्स हो गया। दूसरा टैक्स आता है सेल्स टैक्स, जैसे india में gst वगैरह है। तो एक्चुअली india में सब यूएसए में सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल चीज़ क्या है, यूएसए में बहुत सारे स्टेट्स हैं जिसमें सेल्स टैक्स देना नहीं पड़ता, और जो स्टेट्स है जिसमें देना पड़ता है उसमें भी अगर हम लोग drop shipping करेंगे तो उस केस में नहीं देना पड़ता, क्योंकि हम लोग सामान चाइना से शिप कर रहे हैं यूएसए में। यूएसए में अगर स्टोर करेंगे सामान, यूएसए में अगर वेयर हाउस लेंगे, उसमें सामान रखेंगे, तब हमें सेल्स टैक्स देना पड़ता है यूएसए गवर्नमेंट को, हमें रजिस्टर करना पड़ता है उनके सेल्स टैक्स के लिए, जैसे india में gst के लिए। लेकिन अगर चाइना से सेंड करेंगे सामान यूएसए या फिर किसी भी कंट्री में सेंड करें हम लोग, तो उस केस में हमें सेल्स टैक्स नहीं देना पड़ता है, जो कि एक बहुत अच्छी चीज़ है। उतना ज़्यादा टैक्सेशन का भी झंझट नहीं है इनिशियल में जो लोग स्टार्ट करना चाहते हैं drop shipping. बाद में अगर वेयर हाउस वगैरह सेटअप करना है तो उस केस में आप ले लेना सेल्स टैक्स वगैरह। तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा लगा, जिस कारण से मैंने यूएसए में कंपनी रजिस्टर किया। तो यूएसए में कंपनी का देखिए, इसमें बहुत सारे मतलब मार्केट में बहुत सारे लोग अवेलेबल है। मेरे साथ भी ये चीज़ हुआ है, स्कैम नहीं बोलूँगा, बस मिसलीड हुआ था मैं। तो मैंने पहली बार जब अकाउंट Create किया था यूएसए में, वो किया था वायोमिंग में। एक्चुअली वायोमिंग, न्यू मैक्सिको ये बहुत अच्छे स्टेट है, लेकिन कुछ लोग डेलावेयर वगैरह में कर लेते हैं। drop shipping करना चाहते हो तो वैसे वाले स्टेट में मत जाना, उसमें बहुत ज़्यादा चार्जेस है, फीस बहुत ज़्यादा है उनका। आपको करना है वायोमिंग वगैरह में, वायोमिंग न्यू मैक्सिको में। तो मैंने वायोमिंग में Create किया था, कंपनी का नाम नहीं बताऊंगा मैं जिस कंपनी से Create किया था। सब कुछ कर लिया था मैंने, अराउंड $500 मैंने पे किया था, 400, 499, 449 पे किया था। बाद में मुझे पता चला मैंने जो एड्रेस लिया था ना यूएसए का, उसमें मुझे $35 देना पड़ रहा है पर मंथ, और उस एड्रेस को चेंज करने के लिए मुझे उनको $250 देना पड़ा दोबारा कि वो एड्रेस वो लोग चेंज करें। मुझे इतना पैसा नहीं देना था, मुझे पहले पता नहीं था ये सारे हिडन चार्जेस वगैरह होते हैं इनके। उसके बाद एजेंट का एक फी होता है यूएसए में ना, एक एजेंट लेना पड़ता है हमें, एजेंट का एक फी होता है, वो एजेंट का फी भी ज़्यादा था, अराउंड $199 था। उसके बाद एलएलसी का जो मेंटेनेंस फी है वो हालांकि बहुत कम है वायोमिंग में, अराउंड $60 है। लेकिन बाकी चीज़ में ना वो लोगों ने फंसा दिया। मैंने करीब पहले साल $1200 खर्च किए एलएलसी को मेंटेन करने के लिए, ऊपर से फॉर्मेशन फी तो अलग।
तो अभी मेरा वो LLC वैसे रनिंग में है, लेकिन वही मैंने एड्रेस वगैरह चेंज कर लिया है, विथ फ्री एड्रेस में अभी उसको रन कर रहा हूँ। तो ये देखिए इसमें बहुत सारे लूपहोल्स है। बाद में मुझे पता चला दूसरा मेथड जिसमें फ्री एड्रेस, जिसमें एड्रेस में रिन्यूएबल फी जो $35 का पर मंथ है वो भी नहीं देना पड़ता। एजेंट का फी अराउंड $30 है, I think $30 पर ईयरली देना पड़ता है एजेंट को बस, वो भी बहुत चीपेस्ट है। और फॉर्मेशन के लिए अराउंड I think $200-250 ऐसा कुछ लगता है। तो इतना चीपेस्ट वे भी है जिस थ्रू से मैंने दूसरा एक LLC बनाया। तो अभी मैं दो LLC run कर रहा हूँ। तो उस दो LLC में मैंने दो Stripe अकाउंट लिया है। तो पेमेंट गेटवे की बात करें तो Stripe ही एक सिंगल बेस्ट सॉल्यूशन है, क्योंकि उसमें एज ए इंडियन आप अपने बिजनेस के लिए, ई कॉमर्स बिजनेस के लिए USA LLC को थ्रू Stripe ले सकते हो। बाकी भी बहुत सारे ऑप्शन है, लोग बोलेंगे कि ये कर लो वो कर लो, पेपाल ले लो, ये लो लो, नहीं ले सकते आप। उसमें हो सकता है कि आपको SSN वगैरह मांगेंगे या फिर ITIN मांगेंगे। SSN मांगेंगे तो आप दे नहीं सकते, क्योंकि SSN USA में जाओगे तभी मिलेगा आपको। और ITIN आप ले सकते हो तो, लेकिन ITIN का जो प्रोसेस है ना वो बहुत ज़्यादा लेंथी है, अराउंड 6 वीक्स लग जाता है, 6 वीक्स और 3 मंथ्स लग जाता है आपको ITIN लेने में, और कॉस्टली भी ज़्यादा होता है। तो इसलिए Stripe ही सिंगल बेस्ट सोल्यूशन है। और दूसरा ऑप्शन है Shopify payment. Shopify payment actually ले सकते हो आप, उसमें पेमेंट भी कैप्चर कर सकते हो, जो कि वन ऑफ the best, और मैं कह सकता हूँ the best solution है। लेकिन शॉपिफाई पेमेंट में प्रॉब्लम क्या है, इनिशियल में तो आप रन कर लोगे, लेकिन आपका बिजनेस जैसे स्केलिंग में चला जाएगा ना, तब क्या होगा, शॉपिफाई आपसे यूएस प्रेजेंस का डिटेल्स मांगेगा। मीन्स यूएसए में फिजिकल प्रेजेंस का, आपका फिजिकल स्टोर या फिर फिजिकल वेयर हाउस का डिटेल्स मांगेगा, जो कि आप dropshipping के टाइम में तो नहीं दे सकते। जिस कारण से शॉपिफाई पेमेंट मैं कहता हूँ स्टार्ट कर सकते हो, लेकिन Stripe ही आपका बेस्ट ऑप्शन होना चाहिए। तो शॉपिफाई पेमेंट में एक्चुअली एक चीज़ बता देता हूँ जो कि बहुत अच्छी बात है इनकी। मान लो अगर आपने शॉपिफाई पेमेंट यूज़ भी कर लिया, उसमें आपने 1000-2000 डॉलर आपने उसमें सेल्स भी ले लिया, उससे ज़्यादा ही सेल्स ले लिया, और बाद में अगर शॉपिफाई ने ये कहा कि हमें डिटेल्स दो, नहीं तो आप बिजनेस नहीं कर सकते शॉपिफाई पेमेंट में, तो उस केस में वो लोग क्या करते हैं ना, जो पैसा उनके पास है वो लोग रिफंड कर देते हैं। रिफंड इन the sense कि हमें ट्रांसफर कर देते हैं। Stripe जैसा नहीं करते कि वो पैसा नहीं देते और कस्टमर को सेंड कर देते, जो कि मेरे केस में यूके वाले केस में हुआ था। तो शॉपिफाई पेमेंट जरूर यूज़ करना। तो उसके बाद अगर बैन वगैरह हो गया तो Stripe यूज़ कर लेना, और साथ साथ में Stripe को भी रनिंग में रखना, क्योंकि Stripe में क्या होता है ना, Stripe को मेंटेन करना बहुत एक टास्क है, उसके बहुत ही धीरे धीरे उसको ग्रो करना पड़ता है। पर डे $200 के ऊपर ट्रांजैक्शन नहीं करना है इनिशियल में, और आपको डिस्प्यूट रेट जो चार्ज बैक होते हैं लोगों का वो 1% से भी नीचे मेंटेन करना है। तो मान लो आप पहला 100 ट्रांजैक्शन में आपको एक भी चार्ज बैक नहीं लेना है, तो वो ध्यान रखना है। तो ये Stripe का मतलब मेजर ड्रॉबैक कह सकते हो या फिर उनका सिक्योरिटी रीज़न के लिए ये लोग करते हैं ये चीज़, तो वो कह सकते हो आप। और एक चीज़, इनिशियल में हाई टिकट आइटम मत सेल करना, क्योंकि हाई टिकट आइटम में आप ज़्यादा ट्रांजैक्शन कर नहीं पाओगे, तो आपका जो ये डिस्प्यूट रेट है ना वो आप अचीव नहीं कर पाओगे। मान लो आपने 50 ट्रांजैक्शन किया और आप एक आपको चार्जबैक लग गया तो Stripe आपको रेड फ्लैग में डाल देगा। तो इसलिए low ticket item $20 $30 item sell करने की ट्राई करना इनिशियल में। तो ये जो क्या कहते हैं LLC USA में अगर आपको सही बेस्ट रेट और ये जो मैंने बताया कि USA agent का जो फी है वो भी कम हो और आपका जो ये LLC maintenance fee address free address के थ्रू अगर आपको स्टार्ट करना हो तो उसके लिए आप डिस्क्रिप्शन में देखना, मैंने एक ईमेल आईडी दिया है, मेरे पार्टनर है जिनके साथ आप ये LLC open कर सकते हो और उसका EIN service जो कि लेना मैंडेटरी है USA में, EIN और Bank Account formation भी उसमें इंक्लूडेड है, तो वो सर्विस आप चेकआउट करना, डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका ईमेल आईडी दे के रखा है। तो अभी ये तो बात हो गई पेड वाले मेथड, जो कि हाँ जो लोग सही में स्टार्ट करना चाहते हैं dropshipping उनके लिए है कि आपको थोड़ा बहुत तो इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। लेकिन अभी बात करता हूँ सबसे एक easiest way drop shipping start करने का, वो क्या है। तो एक्चुअली इस प्लेटफॉर्म को ना मैं डायरेक्टली यहाँ पे प्रमोट करना नहीं चाहता हूँ क्योंकि मुझे इसमें कोई बेनिफिट नहीं है प्रमोट करने का, जिस कारण से मैं डिस्क्रिप्शन में अपना Instagram आईडी दूंगा। Instagram जो कि मैंने इस यूट्यूब चैनल के लिए अभी लेटेस्ट बनाया है, उसमें मैं अभी सोच रहा हूँ कि रील्स वगैरह अपलोड करूंगा ई कॉमर्स रिलेटेड। तो उस Instagram में जाके आप DM करना मुझे कि प्लेटफॉर्म क्या है, जो जिस प्लेटफॉर्म के बारे में बता रहा था मैं वीडियो में, तो मैं आपको उसमें बता दूंगा और उस प्लेटफॉर्म का जो भी डिटेल्स वगैरह है वो आपको शेयर कर दूंगा। तो उस प्लेटफॉर्म में आप विदाउट एनी बिजनेस आप उस पर कम drop shipping कर सकते हो। और हाँ, बिना फॉलो किए उसमें मैसेज मत करना कि ऐसा ना हो कि ऐसे ही मैसेज कर जा रहे हो, अकाउंट को उसको फॉलो करना उसके बाद ही मैसेज करना। और इतना करना पड़ता है, अगर इतना वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहा हूँ तो इतना करना पड़ता है, फ्री में कुछ नहीं मिलता आज के टाइम पे। बस यही था इस वीडियो में, आशा करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। जिन लोग में डाउट था, जिन लोगों ने अभी तक drop shipping शुरू नहीं किया या फिर कुछ लोगों ने शुरू किया कि बहुत सारे डाउट्स थे मन में कि क्या क्या कैसे करें, तो उनके लिए ये वीडियो था। Thank you for watching and stay connected. और ज़रूर discord ज्वाइन कर सकते हो, discord में क्वेश्चन वगैरह है तो वो पूछ सकते हो, discord का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। लेकिन वो प्लेटफॉर्म के बारे में अगर जानना है तो Instagram पे मैसेज करना, जैसे मैंने बताया।